गुडबाई बीजेपी, गुडबाई नरेंद्र मोधी टाटा बेरोजगार युवाओं के बैंक अकाउंट में महीने के 8500 रुपे साल के 1,00,000 रुपे कटा कट, कटा कट, कटा कट पहली नौकरी पक्की स्कीम में बाई और बेनों ये जो हम आपके जेब में पैसा डाल रहे हैं इसके पीछे सूच है नरेंद्र मोधी ने 22 अरबपति बनाए उन्होंने पैसा इंग्लेंड बेजा, अमरीका बेजा, जापान बेजा, दुबाई बेजा हम आपके जेब में पैसा डाल रहे हैं आप इस पैसे को गाउं में, शेहरों में, कजबों में, खर्चोंगे आप स्कूटर खरीदोगे, मोटर साइकल खरीदोगे आप घरी खरीदोगे, मोबाइल फोन खरीदोगे, शर्ट पैंट खरीदोगे जैसे ही आप ये चीजें खरीदोगे हिंदुस्तान की फैक्ट्रिया चालू हो जाएगी और उनी फैक्ट्रियों में हिंदुस्तान के युवाओं को रोजगार मिलना शुरू हो जाएगा हम हिंदुस्तान की अरवेवस्ता को jump start करने जा रहे हैं जैसे fuel tank में petrol डाला जाता है उसके बाद चावी गुमें जाती है वैसे हम आपके fuel tank में petrol डाल रहे हैं, धन डाल रहे हैं उसके बाद चावी गुमाएंगे हिंदुस्तान की अर्वेवस्ता चालू हो जाएगी आपको रोजगार मिलेगा मैं आपका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं और समाजवादी पार्टी के कारे करता हूं से कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता हूं से मैं धन्यवाद करना चाहता हूं किस बात का धन्यवाद कि इस चुनाव में ये जो दोनो समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी है जो हाथ का निशान है और जो साइकल का चिन है ये दोनों एक साथ मिल गए साइकल को हाथ के पंजे ने पकड़ लिया है और ये दोनों एक हो गए हमारे कारे करता दोनो मैंने अपनी आँखों से देखा है कॉंग्रेस के कारे करता दिल लगा के समाजवादी पार्टी का समर्तन कर रहे हैं और समाजवादी पार्टी के कार्य करता है पूरे दिल से कॉंग्रेस पार्टी के कार्य करता हो का कॉंग्रेस पार्टी की केंडिडेट्स का पूरा समर्तन कर रहे हैं बाई और मैंनों जीत निश्चित है यहाँ पे मैं बता रहा हूँ लिख लो यहाँ पे clean sweep होने जा रही है गड़ बंदन की इंडिया गड़ बंदन की लाइन लगने वाली है सीटों की ठकाठा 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 और उसके बाद गुडबाए बीजेपी गुडबाए नरेंद्र मुधी टाटा तो दिल से आपका धन्यवाद करता हूँ इसको बचाना है भाई और बेहनों अमबेटकर जी का समयदान है अमबेटकर जी का समयदान है ये हत्यार अमबेटकर जी ने गांदी जी ने हिंदुस्तान के दलितों क को पिछडों को आदिवासियों को कमजोर लोगों को दिया इसकी रक्षा करनी है जान से रक्षा करनी है पूरे दम से रक्षा करनी है